रेडियो खुछी 90.4 FM ते तो हड़ा स्वागत तुसी बने हो यो अपने ड्वाइन ते दिलदार आर जे गुर्वेल सिंग दे नाल ते अज साड़ी जो विचारां दी सान चल रही है ओ तर्म दे विशेते चल रही है क्योंके तर्म है जेड़ा ये जिनगी नू अच्छी दे सकता है प्रन्तु ओदे विच कोई चीजां तो सननों जाग रुक रहना चाहिए जिस तरह ना जेड़ी चीज दी मार्केट दे विच वेल्यू जादा हूं दी है ओचीज नकली भी आ जान दी है ये दे विच कोई चूट नहीं है और ऐसा ही कोशे जिड़ा ओ तर्म दे नाल ही हो जिस तरह के नकली सोना नकली सोना नकली नोट अज बजार दे विच बहुत जादा है क्योंकि उन्हादी इंकता लोक रहा जरूरत है नकली दवाइयां ने नकली डौक्टर भी लिच है ति enforce नकली ऐसे लोकां दे बारेच गुरु नानक पाद शाजी दे बचन बड़े सोने हैं, गुरु सैब ज़ाद कहिंदे हैं ना, बगगा बगगे कपडे, तीर्थ मांज वसानना, कोट-कोट जीयां खावने, बगगे ना कहियां, मतलब के कपडे भी बड़े सोने संता वाले हैं, और जीड़ा है, और रहिंदे भी तार्मिक स्थाना दे उपर है, प्रंतु उन्ना दा मकसद को जो अरुन्दा है, ते इस दे बारे बेच मैं कृषन जी दा जो अर्जन नो उपदेश देता है, ओदे जो मी एक कोदा अरुन दे दे मां, क्योंके गीता दे बेच तुसी पड़ एक इल वर की है, जिमें इल असमान दे विच बहुत उच्चियां उडारियां लगां दी है, और लोका नो लगदा इल बहुत उच्ची उड़ रही है, प्रंतु उस उच्ची उड़ दी इल दी जेड़ी द्रिश्टी है, ओँ हेठा तर्ती ते मरे पे चुहे वाल हुं दी है, ते ओँ एही सोच दी है, कि कदों लोकां दा त्यान दुझे पास से ओवे ते मैं ओँ चुहा जेड़ा पकड़ा, इस से तरह ही ओँ जो समने बेठा संत दिस रहा है, ओँ गला ता लोक पर लोक दिया, पर मातमानी कर रहा है, प्रंतु ओदी जेड़ी असल द्रिश्ट सीदे भी बचन हान, जदो सत्गुरु कहिंदे है न, अखी ता मीटे नाख पकड़े ठगण को संसार, मकर पाशे कशो ना सूझे कैसा पदम लो, सोरी मैंनो जेडिया सही लाइन थोड़ा विस्सर गई, परंतु इस तरीके दे गुरु सहब जी भी बचन कर देने, जीदा म दुनिया नो ठगन दे खात्र का रहा है, असल जिन्दगी दे विच ता एदे कोल अजेहा कोश भी नही है, और इस तरीके दे लोक है जेड़े वो बहुत सारे हुंदे हैं, जो सान नो गुमरा कर देन दे हैं, सान नो दूसरे पास से ला देन दे हैं, बहुत सारा नुकसान भी करवा दे हैं, और इस से तरह दे नुकसान दे गल बाबर बानी दे विच गुरू नानक पादशा ने दसी के बहुत सारे माला फेरन वाले सादु संद, उनना सादु माने साठे देश दे राजपूत राजया नो क्या तहान नो बाबर ना लड़न लई, किसे तलवार न होगे ते बाबरता डावाल बांका नी कर पाएगा, प्रंतु होया, इस तो उल्ट होया ए, कोई मुगल ना होआ, अन्दा किना ना पर चालाया, कोई एक वी मुगल ना ना होया, और ऐसी लड़ाई होई, कि उस लड़ाई ने साधे देश दे उपर मुगल ना कबजा कर दे था और ए देश सी जड़ा ओ गुलाम हो गया, क्योंकि जड़े लोगे चौंदे नेना के मंत्रा देना, जंत्रा देना, पुठे सिदे त्रीक्यां देना लसी, दुनिया दे वेच कुश कर लमागे, और ओ समझ लेना कि नकली हन और नकली द्वाईया कदी असर नहीं कर दिय जंदियाने, हाँ नकली चीज़ां थोड़ा सस्ता जरूर मिल जंदिया, असल दोजार दा नोट लेना है, दोजार दे मिलेगा ते हो सकता है, नकली दोजार दे नोट है जेड़ा, ओता नो दो सो रपेच भी मिल जावई, और ए इस से तरह दा जेड़ा है, कम चलता रहें ते दोस्तों मेरे कहन दा मतलब इन नहीं है, कि तरम जिन्दगी दे विच बहुत कुछ कर सकता है, तरम दा असल मनौर था है, दूसरे लोकां दी सहता करना, पला करना, क्योंके गुरू नानिक पादशाजी ने जद क्या गया सी ना, कि तरम दा सही मतलब की है, ते गुरू स्ट्रॉंग होना, फिजिकली स्ट्रॉंग टे मैंचली स्ट्रॉंग मनौक ही असल रुप विच तरमी हो सकता है, जो मैंचली स्ट्रॉंग नहीं, वो मनौक तरमी हो ही नहीं सकता, परंतु आज तरम दे, खेतर विच जिनने लोग दिस रहे उन्देया उनना चो बहुत सारे ते डरे उन्देया डर करके तर मदेनाल जुड़ना के ऐ जेड़ी साड़ी चीज जाय ए मिल जाय असी मौत तो बच जाये एही कारणा है के तुसी जेके ते तर मस्थाना ते जाओ बुढ़ादी तानो गिंती जादा मिलेगी जवान नहीं मिलनगी क्योंके बुढ़ादी तो डरे तर मदेनाल जुड़ रहे है कोई मौत तो डरे तर मनाल जुड़ रहे है कोई किसे डर करके कोई किसे डर करके दूसरा तरम दे कोल आउन वाले हैं जो जादा गिंती लालचियां दी है के एकम कर लिए ते शैद रब साड़ी जड़ा बिजनस वेच बरकत पादे वे शैद असी केस जित जाईए रब दे कोल जाके सुखना सुखली ये ते शैद सड़ी जड़ी है ओदकान ते गराख जादा आजाना गल किया ए दो तरह दे लोक उन दे और इननों असी चड़दी कलावाले नहीं कह सकते चड़दी कलावाला उननों ही क्या जा सकता है जेड़ा अपने होसले दे नाल अपनिया मुश्कला हल करन दी जाच सिखदा है जेड़ा मनुख जिन्दगी दे विच दुज्जयां दा पलावी करना चवदा नानिक नान चड़दी कला तेरे पाने सरबत दा पला जिस दे कोल जोश भी है होश भी है जो एच चौंदा है कि मैं किसे हो दा पला करा हूँ हर कम करन तो पहला सोच दा है जेड़ा कम मैं करन जा रहा है ये इस कम दा किसे दूसरे नो की लाब होवेगा जाद रखो जे किसे दूसरे नो तो हड़े कम दा लाब होवेगा ते ताही तुसी जाके जेड़ा है ओ चंगे इनसान अखवा सकदे हो जेकर दूसरे नो लाब नहीं होना तो हाँ नोई लाब होना है ते ओदे वेच तुसी चंगे नहीं अखवा सकदे क्योंके ऐसे डॉक्टर नो दे कोल तुसी चले जाओ जेड़े डॉक्टर नो दा तो हाड़े उत्थे जानना लाब हो जाए परन्तु तो हाड़े नो दा कोई लाब ना होए तक ही ऐसे डॉक्टर नो तुसी चंगा कह दोगे और इस करके मेरे कहन दा मतलब यहा के दोस्तो जिंदगी देवे चापा चंगे बनना है और चंगे बनना मतलब यहा के असी सिर्फ गला नाली चंगे नी बनना अपने एक्शन दे नाल चंगे बनना क्योंकि गली असी चंगिया अचारी बुरिया वाली जेड़ी गल है एता सानों आस पास बहुत मिल दी है के लोग गलाते वड़ियां वड़ियां कर लें देने परंतु जिकर उननों करना पहते फिर कुछ भी नहीं कर दे और ऐसे लोग है जेड़े उननों अदर्शिक लोग क्या जानता है जो बस कताबी फिलोस्पियां देवेच बहुत अगे गया उन्दे है पर जीवन च असल वेच उननों कुछ भी पता नहीं था मैं ना एक जगह ते देख रहा सी गा बड़ी इंटरस्टिंग स्टोरी पढ़ रहा सी उस्टोरी मैं ता डिना शेयर कर देवाँ स्टोरी को जे इस तरह सी के एक पंड़त जी जेड़े है उहो कथा करन लई जा रहे सान ते उस पंड़त ने जान देओ या रस्ते देवेच एक छोटे जे बच्चे तों मंदर दा रस्ता पुछिया के बेटा मैं उस बड़े क्रिशना जी के मंदर जाना है उसका रस्ता किस तरफ से जाता है बच्चे ने पूरा रस्ता दस दिता थे पंड़त जी कहिंदे के बेटा उस मंदर में मेरी जो है आज शाम को कथा है आपने कथा सुनने जरूर आना तो बच्चा सी छोटा केंदा के कथा में पंड़त जी आप क्या बताओगे पंड़त केंदा के कथा में मैं आपको पगवान को मिलने का रास्ता बताओगा ते ओ केंदा पंड़त जी मंदर नो जान दा रस्ता मेरे तो पोछ रहे हो ते पगवान दा रस्ता मैं नो तो है खाक बताओगे और पहला ते तानो ऐही नहीं नहीं पताएगा गल्खी है कि जिन्दगी दे विच बहुत सारे लोग ऐसे हुंदे हैं जो बस दमागी उडारियां थे बहुत वड़ियां वड़ियां मार देने प्रंतु असल विच जिन्दगी दे विच चोहना दे कोज खास नहीं है कि असी जिन्दगी दे विच जिड़ा ओ किसे दा पला करन दे लाइक हो जाईए अपने असी गुसे दे कंट्रॉल कर सकीए और असी अपने अंदरों ओ सारियां चीज़ां कट सकीए जिड़ियां चीज़ां दे नाल किसे दूसरे दा पैदा कट दे नुकसान जादा दे पर उन्तों मैं जिते भी देख़दे ना लोग अपने फैदे दी जादा सोच दे हैं दूसरे आंदे फैदे दी कट सोच दे हैं घर इन्सान किसे भी कामनों करन तो पहलना ये ही कहिंदा है कि ए जो कम मैं कर रहे हैं एद इच मेरा की फैदा होईगा पर गुर्बानी के इंदिया आप गवाई है ताँ शह पाई है और कैसी चत्राई के जिकर कुछ सच प्राप्त करना तर में इनसान ओही हम्दा है जो गुरु गोबिन सिंग जी वांग दूसरे हंदे पले दी खतर अपना सरबस्वी गवादे वे और अपने फैदे दी जे गुरु गोबिन सिंग सोच देता औरंग जेब जकरिया खान जा वजीर खान तो की कुछ नहीं ले सकते सी प्रंटो ना अपने फैदे दी नहीं उनना ने इस पार्त वर्ष दी और इस देश दी सोची और सरबंस कुर्बान कर दिता और इस सित्रा ही गुरु दे सिखाने में किता थे सनू उनना त गा रेडियो खुशी 90.4 FM ते तोहा डे नाल ततक लई दो इजास ता अपने ड्वाइन और दिलदार आर जे गुर्वेल सिंग नो कल फे रेडियो खुशी ते यसी इसे विले पांच तो शेदे बेच जुडांगे ते तोहा डे नाल करांगे और विचारा दिसाएं ततक लई रब रखा दोस्तों जूदे बस दे रो चड़ दिया कलाच रो सरबात पर परा जेड़ा